हेलो मित्रों, आज जिस टॉपिक पर हम लोग डिस्कस करेंगे वो टॉपिक है प्रोफेशन। जितने भी लोग कुंडली दिखाने आते हैं किसी भी एस्ट्रोलॉजर के पास, आमतौर पर उनमें से काफ़ी ज़्यादा लोगों का जो क्वेश्चन होता है वो हमेशा अपने प्रोफेशन से रिलेटेड होता है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे नौकरी और कारोबार की, कि किस प्रकार kp atrology का उपयोग करके हम लोग ये ज्ञात कर सकते हैं कि कोई जातक अपने जीवन में नौकरी करेगा या कारोबार, या किस कार्य को करके उसे सफलताएं मिलेंगी और कौन-कौन से कार्य उसके लिए नुकसानदायक होंगे। ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक बहुत अपने आप में बहुत वाइड टॉपिक है, ऐसा नहीं है कि बहुत छोटा सा टॉपिक है। तो आप ये मानकर चलिए कि ये इस टॉपिक का पहला वीडियो है। ठीक है, हम लोग कम से कम पांच वीडियो में इस टॉपिक को कवर करेंगे। ये वीडियो बेसिक है, इसके बाद हम लोग इसे थोड़ा सा और एडवांस पर लेकर जाएंगे धीरे धीरे। ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल्स को ही करने की कोशिश करेंगे ताकि हमें जो कॉम्बिनेशंस हैं उन्हें किस तरीके से अप्लाई करना है वो समझ में आ सके। अगर हम बात करते हैं कृष्णमूर्ति ज्योतिष की, तो कृष्णमूर्ति ज्योतिष के अनुसार कोई व्यक्ति अपने जीवन में नौकरी में सफल होगा या कारोबार में सफल होगा, ये इस कॉम्बिनेशन पर निर्भर करता है। नौकरी का कॉम्बिनेशन होता है दो, छः, दस और ग्यारह। ठीक है, दूसरा हाउस, छठा हाउस, दसवां हाउस और ग्यारहवां। ठीक है, और कारोबार की अगर हम बात करें तो इसका जो कॉम्बिनेशन बनता है वो बनता है दो, सात, दस, ग्यारह। अगर नौकरी वाले कॉम्बिनेशन में जो मुख्य भाव है वो है छठा भाव और जो कारोबार है उसके लिए सातवां। ठीक है, हालांकि अगर हम बात करते हैं सभी भावों की, तो दूसरा भाव हमारे लिए जो धन संचय है, मतलब धन को जोड़ना, ठीक है, और इसे दर्शाता है। जैसे हमारा बैंक अकाउंट हो गया, बैंक अकाउंट हम लोग क्यों खोलते हैं? हम लोग बैंक अकाउंट इस वजह खोलते हैं ताकि इसके अंदर हम लोग धन को जमा कर सकें। ठीक है, अच्छा, दूसरे भाव से जो धन देखा जाता है वो धन वो होता है जिससे हम लोग आसानी से मतलब यूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने कोई एफ डी बनवाई है, तो एफ डी हमारा धन है, हमने उसे इकट्ठा करके रख लिया, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ती है तो हम लोग उस एफ डी को आसानी से तुड़वा कर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर प्रॉपर्टी नहीं आएगी।
क्यों? क्योंकि प्रॉपर्टी, वैसे तो हम लोग प्रॉपर्टी को बेचकर भी अपना उसके उससे जो हमें धन मिलेगा उसका उपयोग कर सकते हैं, लेकिन प्रॉपर्टी को बेचना बहुत मतलब आसान काम नहीं है। और कोई ऐसा नहीं है कि आप सुबह गए प्रॉपर्टी बेच के शाम को आ गए। एफ डी में क्या होता है कि आप सुबह गए, एक घंटे बाद आप बैंक से आएंगे, तब तक आपके पास कैश आ चुका होगा। लेकिन प्रॉपर्टी के केस में ऐसा नहीं होता। तो आप लोग इस बात को याद रखें कि दूसरा भाव उस धन संचय को बताता है जिसे आसानी से लिक्विड किया जा सकता है, मतलब जिसे आसानी से कैश में कन्वर्ट किया जा सकता है। बात करते हैं दसवें भाव की। देखो ये जो हमारा दसवां भाव होता है ये कर्म स्थान है, ठीक है, इंसान का कर्म स्थान। अब देखिए कर्म स्थान का मतलब उसके प्रोफेशन की बात हो रही है, और जो सामाजिक प्रतिष्ठा है वो हमारे प्रोफेशन से जुड़ी हुई होती है। ऑब्वियस सी बात है, अगर आप देखें कोई व्यक्ति आई ए एस ऑफिसर है या I P S officer है या किसी अच्छे पद पर बैठा है तो उसकी सामाजिक प्रतिष्ठा अपने आप ज़्यादा होगी। और अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए पी एन का काम करता है या कोई प्राइवेट जॉब करता है और छोटे लेवल पे जॉब करता है तो उसकी सामाजिक प्रतिष्ठा अपने आप कम हो जाती है, ठीक है। इसी प्रकार जातक कौन सी फील्ड में सफल होगा या किस प्रकार के बिजनेस को करके वो सफल होगा, इसका आकलन भी हम लोग दसवें भाव से ही करते हैं। अब बात आती है ग्यारहवें भाव की। तो देखिए ग्यारहवें भाव के बारे में तो आप एक बात याद रखिए, ये भाव जब भी किसी कॉम्बिनेशन के साथ ऐड होता है तो हमें प्रॉफिट मिलने लगता है उस कॉम्बिनेशन से। तो यहाँ पर भी ग्यारहवां भाव जो है वो प्रॉफिट का, या हमारी जो डिजायर्स हैं, हमारी जो इच्छाएं हैं उसे पूरा करने का भाव है। अब ऑब्वियस सी बात है, जब आप नौकरी करेंगे या कोई व्यवसाय करेंगे तो उससे अगर आप धन कमाएंगे तो प्रॉफिट होगा आपको, ठीक है। अब जब प्रॉफिट होगा तो आप अपनी इच्छाओं को पूरा करेंगे, ठीक है। नौकरी या बिजनेस में अगर प्रमोशन की बात करें तो उसे भी ग्यारहवें भाव से देखते हैं, क्योंकि वो भी एक तरीके का प्रॉफिट होता है, ठीक है। अगर आपकी सैलरी इंक्रीज हो रही है तो ये भी एक तरीके का प्रॉफिट है, तो इसे भी देखने के लिए हम लोग ग्यारहवें भाव का ही उपयोग करेंगे। अब बात करते हैं छठे भाव की। जो नौकरी है, जो वेतन प्राप्ति है, ठीक है, ये छठे भाव से देखी जाती है, ठीक है। और वेतन आपको तभी मिलता है जब आप नौकरी करते हैं। जब आप कोई बिजनेस करते हैं तो आपको कोई वेतन नहीं मिलता, ठीक है, वो आपकी अपनी अर्निंग होती है। सातवां भाव, ये जो सातवां भाव है ये पार्टनरशिप का भाव है, ठीक है, व्यवसाय का भाव है, ठीक।
अच्छा, अब बात करते हैं कौन कौन से ग्रह यहाँ पर एक्टिव होने चाहिए। देखिए, जो शनि है ये वास्तव में आ, नौकरी का कारक है, या कह दीजिए जो प्राइम सिग्निफिकेटर है ये ये नौकरी का है। तो अगर किसी व्यक्ति की डी बी ए में शनि उपस्थित है तो जातक को नौकरी प्राप्त हो जाएगी, ठीक है, और वो अपने जीवन में नौकरी करता रहेगा। लेकिन इसके विपरीत जो बुध है, मतलब जो हमारा मरकरी है, आपने देखा होगा मरकरी जो है वो इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी या इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी को रिप्रेजेंट करता है किसी भी इंडिविजुअल की, ठीक है। ये व्यापार का कारक भी है, वाणिज्य, कॉमर्स, इन सब का कारक हम लोग बुध को मानते हैं। तो जब ये डी बी ए में एक्टिवेट होता है तो व्यक्ति का जो रुझान है वो बिजनेस की तरफ जाता है, और अगर डी बी ए में शनि एक्टिवेट होता है तो व्यक्ति का जो रुझान है वो नौकरी की तरफ होता है। अब मान लीजिए मैंने बताया है आपको कि जो नौकरी के लिए कॉम्बिनेशन है वो है दो छः दस ग्यारह। अब अगर ये कॉम्बिनेशन बनेगा तो जातक को नौकरी प्राप्त होगी। लेकिन देखिए, एक बात याद रखिए, ऐसा बहुत रेयर केस में होता है कि ये पूरा कॉम्बिनेशन बन पाए, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन हमें इस तरीके से मिल पाता है, कभी हमें मिल जाता दो कोमा छः, ठीक है, पूरा कॉम्बिनेशन नहीं मिला। तो अगर मैं बात करूँ दो छः दस ग्यारह, ये कॉम्बिनेशन कंप्लीट कॉम्बिनेशन है, ठीक है। लेकिन अगर मुझे दो और छः मिलता है तो भी मैं मानूंगा कि जातक को नौकरी मिल सकती है। लेकिन ये जो कॉम्बिनेशन है ये बहुत ज़्यादा वीक होता है, मतलब नौकरी मिलेगी, छोटी नौकरी मिलेगी, मुश्किल से नौकरी मिलेगी, नौकरी में हो सकता है दिक्कतें भी चलती रहें, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा भी हो सकता है छः कोमा दस। अब ये कॉम्बिनेशन पिछले कॉम्बिनेशन दो कोमा छः से थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है। अब कॉम्बिनेशन ये भी हो सकता है दो छः और दस। अब ये देखिए, ये जो कॉम्बिनेशन है तीसरा वाला, ये पिछले दोनों कॉम्बिनेशन का कंबाइंड है, तो ऑब्वियस सी बात है ये पिछले दोनों कॉम्बिनेशन दो कोमा छः और दस कोमा सॉरी दो कोमा छः और छः कोमा दस से स्ट्रॉन्ग माना जाएगा। इसके बाद कॉम्बिनेशन बन सकता दस कोमा ग्यारह, ठीक है। इसमें कर्म भी है, लाभ भी है। पहले जो तीन कॉम्बिनेशन थे उसमें लाभ नहीं था, ठीक है। इसका मतलब है, लाभ का मतलब ये नहीं है कि आपको पैसे ही नहीं मिलेंगे, लेकिन पैसे आपको इतने मिलेंगे कि आप अपना बस घर चला लें, ठीक है। आप अपनी इच्छाएं नहीं पूरी कर सकते, क्योंकि इच्छा पूरी करने के लिए आपको एक्स्ट्रा मनी चाहिए।
एक कॉम्बिनेशन बन सकता है छः और ग्यारह का, एक कॉम्बिनेशन बन सकता है दो दस और ग्यारह का, इसके बाद कॉम्बिनेशन बन सकता है छः दस और ग्यारह का। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको किसी कुंडली में दो छः दस ग्यारह ये पूरा कॉम्बिनेशन मिले, ठीक है। इसकी जगह आपको दो कोमा छः मिल सकता है, छः कोमा दस मिल सकता है, दो छः दस मिल सकता है, दस और ग्यारह मिल सकते हैं, छः और ग्यारह मिल सकते हैं, दो दस ग्यारह मिल सकते हैं और छः दस ग्यारह। इसके अलावा भी हो सकता है कोई कॉम्बिनेशन मिल जाए। तो इसके अंदर जो पहला कॉम्बिनेशन है दो छः, ये बहुत वीक होता है, लेकिन अगर कॉम्बिनेशन मिलता है छः दस ग्यारह तो इस कॉम्बिनेशन को हम लोग स्ट्रॉन्ग मानेंगे। इसी तरीके से अगर हम बिजनेस की बात करेंगे तो वहाँ पर आप छः को रिप्लेस करके सात लिख देंगे। जैसे अगर हम बात करेंगे दो और सात की तो वो बिजनेस का कॉम्बिनेशन तो होगा लेकिन वीक होगा। लेकिन अगर हम बात करेंगे सात दस और ग्यारह की तो वो कॉम्बिनेशन बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से स्ट्रॉन्ग होगा। और देखिए अगर पूरा कॉम्बिनेशन बनता है दो सात दस ग्यारह कारोबार के लिए या दो छः दस ग्यारह बिजनेस के लिए, तो फिर तो कुछ कहने की बात ही नहीं है। लेकिन आम तौर पर मैंने नहीं देखा है कि कॉम्बिनेशन कंप्लीट बन पाता है, ठीक है। बहुत रेयर कुंडली ऐसी आपको मिलेंगी जिसमें कोई कॉम्बिनेशन पूरा बने। नौकरी छूटना या कारोबार में नुकसान होना, इसका कॉम्बिनेशन होता है पाँच आठ और बारह, ठीक है। तो अगर किसी जातक की डी बी ए में पाँच आठ बारह ये कॉम्बिनेशन एक्टिवेट है तो वो जो नौकरी कर रहा है उस नौकरी को वो छोड़ सकता है या वो नौकरी छूट जाएगी। और अगर वो कोई बिजनेस कर रहा है तो उस बिजनेस में उसे नुकसान भी हो सकता है, ठीक है। अब ये तो ऊपर वाली बात तो हो गई नुकसान की या नौकरी छूटने की। कभी कभी ऐसा होता है कि नुकसान नहीं होता लेकिन हम अपने काम धंधे को बदल देते हैं, अपनी नौकरी को बदल देते हैं, तो उसका कॉम्बिनेशन होता है पाँच और नौ। लेकिन इस कॉम्बिनेशन के साथ ये ज़रूरी है कि जो सेपरेटिव नेचर के प्लेनेट होते हैं, जिसे सेपरेटिव नेचर आप समझते होंगे अलग करना, पृथक करना, ये ये प्लेनेट होते हैं शनि, राहु और केतु। तो अगर पाँच और नौ एक्टिव है डी बी ए में और उसके साथ साथ शनि, राहु या केतु इनमें से किसी एक का भी प्रभाव है, तो जातक अगर कोई नौकरी कर रहा है तो उस नौकरी को चेंज करेगा, या अगर कोई बिजनेस कर रहा है तो अपने बिजनेस को चेंज कर लेगा।
अब पाँच और नौ की ही बात क्यों करी, तो देखिए जो छठा भाव होता है, ये भाव हमारे वेतन का भाव है। ठीक है, वेतन हमें कब मिलता है? जब हमें नौकरी मिलती है। आप नौकरी करेंगे तभी आपको वेतन मिलेगा। ठीक है, और दसवां भाव हमारा कर्म स्थान है। ठीक है, जब ये दोनों भाव मिलते हैं तभी जातक नौकरी करता है। ठीक है, अब छठे का बारहवां भाव पाँच होता है। ठीक है, अगर आप काउंटिंग करेंगे छठे भाव से तो आप पांचवा भाव उसका बारहवां भाव होगा और दसवें का बारहवां बारहवां भाव नवा भाव होता है। तो इसका मतलब हो गया, आप लोगों ने पहले वीडियो में देखा होगा कि प्रत्येक भाव का बारहवां भाव उसके रिजल्ट को नेगेट करता है। ठीक है, तो इसे इस तरह समझ लीजिए कि जब किसी जातक की कुंडली में छः और दस ये दोनों भाव एक्टिव होंगे तो जातक के मन में नौकरी करने की इच्छा आएगी, और जब नौकरी करने की इच्छा आएगी तभी वो नौकरी ढूंढेगा और उसे नौकरी मिलेगी। लेकिन अगर किसी जातक की कुंडली में पाँच और नौ एक्टिव हो जाते हैं, मतलब उसकी डी बी ए में, तो उसके मन में से नौकरी करने की जो इच्छा है वो धीरे धीरे निकलती चली जाएगी। वो मान लीजिए किसी नौकरी में लगा हुआ भी है तो वहाँ उसका मन नहीं लगेगा, या अगर वो कोई बिजनेस कर रहा है तो उस बिजनेस में उसका मन नहीं लगेगा। और जब अगर मन नहीं लगेगा, पहली बार यहाँ पर पाँच और नौ का काम केवल इतना है कि उसका मन वहाँ पर नहीं लगेगा, वो छोड़ेगा नहीं। हम लोगों के जीवन में ऐसा होता है कि हम लोग नौकरी कर रहे होते हैं, हमारा मन नहीं लगता वहाँ पर, हमें वो काम अच्छा नहीं लगता, लेकिन हम लोग नौकरी करते रहते हैं। लेकिन अगर पाँच और नौ जब एक्टिव हों, उसके साथ साथ जो सेपरेटिव नेचर वाले प्लेनेट हैं, शनि, राहु और केतु, इनका प्रभाव भी जातक के डी बी ए में होने लगे तो वो जातक फिर उस नौकरी को छोड़ देगा, क्योंकि सेपरेटिव नेचर का मतलब ही ये है अलग करना। ठीक है, तो फिर वो उसे अलग कर देंगे। ठीक, तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं ग्रहों के कारकत्व की, मतलब कौन सा ग्रह किस कार्य को सिग्निफाई करता है। ठीक है, तो सूर्य, देखिए सरकारी नौकरी की अगर आप बात करें तो वो सूर्य के एक्टिव हुए बने बगैर नहीं लग सकती। ठीक है, क्योंकि सरकारी नौकरी का सीधा संबंध हमारे सूर्य से होता है। इसके अलावा सोने चांदी के जो भी काम होते हैं या जो डॉक्टरी के काम होते हैं, ये सारे के सारे सूर्य से ही देखे जाते हैं। ठीक है, तो अगर किसी जातक का सूर्य स्ट्रोंग है या दसवें भाव का सिग को वो सिग्निफाई कर रहा है सूर्य, तो जातक या तो सरकारी नौकरी में जाएगा या कोई सोने चांदी के काम करेगा, मतलब वो ऐसे काम करेगा जो सूर्य से रिलेटेड होंगे। ठीक है, ये जो मैंने लिस्ट दी है बहुत छोटी लिस्ट है, आप किसी अन्य पुस्तक की सहायता से पूरे की पूरी लिस्ट प्राप्त कर सकते हैं कि कोई प्लेनेट किस किस कार्य को सिग्निफाई करता है। अगर हम चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा ऑब्वियस सी बात है, पानी से रिलेटेड जितने भी कार्य होंगे वो चंद्रमा से रिलेटेड होते हैं। मान लीजिए किसी ने मिनरल वाटर को बनाने का मतलब कोई प्लांट लगा लिया या मिनरल वाटर की सप्लाई करते हैं लोग, इससे रिलेटेड जितने भी काम होते हैं पानी से, वो सारे के सारे चंद्र के एक्टिव होने पर होते हैं। इसी तरीके से ऑयल से संबंधित कार्य या दूध से संबंधित कार्य या चांदी से संबंधित कार्य की अगर हम बात करें तो इन सबको हम लोग चंद्र से देखते हैं। अगर हम बात करें डिफेंस की, पुलिस की या हमारा जो आर्मी है, ये सब मंगल के द्वारा सिग्निफाई होते हैं। इसी तरीके से हथियारों की अगर हम बात करें, मतलब आपने देखा होगा कुछ लोग होते हैं जो हथियारों की डीलिंग करते हैं, जिनकी दुकानें होती हैं हथियारों की, हथियार बेचते हैं वो लोग, तो वो सब हम लोग मंगल से देखते हैं। इसी प्रकार अगर हम लोग औषधि की बात करें या हम लोग बात करें कोई एडवेंचर वाले कामों की, आपने देखा होगा बहुत से लोगों का प्रोफेशन यही होता है कि वो एडवेंचर वाले काम ही करते रहते हैं। तो ये सब तब होता है जब टेंथ हाउस को सिग्निफाई करता है आ, मंगल। अगर हम बुध की बात करें तो जो कला साहित्य की बात होगी या हमारे कॉमर्स मतलब वाणिज्य की बात होगी या गणित की बात होगी या एक अच्छे वक्ता, आपने देखा होगा बहुत से लोग मतलब मोटिवेशनल स्पीकर बन जाते हैं, वो बात इस तरीके से करते हैं कि लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो ये सारे के सारे कार्य तभी होते हैं जब बुध एक्टिव होता है, बुध स्ट्रांग होता है, बुध टेंथ भाव को सिग्निफाई करता है। अगर हम गुरु की बात करें तो कानून व्यवस्था और धर्म की जो फील्ड है वो बुध के द्वारा सॉरी गुरु के द्वारा सिग्निफाई होती है। तो जितने भी ये वकील वगैरह होते हैं ये ये सब प्रोफेशन इसी के अंडर आते हैं। अगर हम बात करते हैं सूर्य सॉरी शुक्र की, तो कवि या कोई अभिनेता, ये जो फिल्म लाइन है, इत्र की बात या सिलाई कढ़ाई के जो काम होते हैं घरों में, या कोई एंटिक पीस की बात होती है, मतलब जो कलात्मक वस्तुएं होती हैं, या अगर हम बात करें किसी कॉस्मेटिक के काम की, या हम बात करें ये जो ब्यूटिशियंस होती हैं, ब्यूटी पार्लर ओपन कर लेते हैं लोग, तो ये सारे के सारे काम वीनस के अंडर आते हैं।
इसी तरीके से अगर हम बात करें बड़े बड़े कारखानों की, लोहे की, खनन की, तो ये इन सब पर जो अधिकार है वो अधिकार है शनि का। तो जब भी आप किसी व्यक्ति के प्रोफेशन को एनालाइज करें तो इन प्लैनेट्स पर ज़रूर ध्यान दें और उसी के अकॉर्डिंग आप उसे सजेस्ट करें कि उसे किस काम में जाना चाहिए। अब हम लोग एक कुंडली लेकर चलते हैं। जन्म तिथि है चौबीस छः उन्नीस सौ बासठ, समय है तीन बजकर चवालीस मिनट पंद्रह सेकंड, जन्म स्थान है अहमदाबाद, गुजरात। तो ये कुंडली मैंने बना रखी है, आप लोग जब सॉफ्टवेयर से बनाएंगे तो भी आपको ये मिल जाएगी। अच्छा, जन्म के समय जातक की महादशा थी गुरु की। अब मैंने कुंडली बना ली है, राशि कुंडली और भाव चलित कुंडली दोनों हैं। इसके अलावा मैंने कस्पल पोजीशन वाली टेबल भी बनाई है। फिर मैंने प्लेनेटरी पोजीशन की टेबल आपके सामने बना दी और इसके अलावा मैंने जो प्लेनेट सिग्निफिकेशन है, मतलब प्लेनेट कौन कौन से भावों को सिग्निफाई करता है, उसकी टेबल भी आपके सामने बना दी। अब आप ये सारा का सारा डाटा यहाँ से भी देख सकते हैं। यदि आपके पास सॉफ्टवेयर है तो आप अपने आप भी कुंडली को बना सकते हैं। अब हम लोग एनालाइज करके देखते हैं। बेसिक है, मैं फिर बता रहा हूँ कि अभी सिर्फ हम लोग बेसिक सीख रहे हैं प्रोफेशन को एनालाइज करने का, कि किसी जातक के प्रोफेशन प्रोफेशन को किस प्रकार से आप लोग एनालाइज कर सकते हैं। तो हमने जो बेसिक रूल सीखा है अभी नौकरी और कारोबार का, तो नौकरी का था दो छः दस ग्यारह, कारोबार का दो सात दस ग्यारह। और इसके अलावा हमने देखा था कि जो शनि और बुध, जो बुध था वो बिजनेस को सिग्निफाई करता है, शनि या तो नौकरी को सिग्निफाई करता है या हमारे जो कारखाने हैं या खनन का जो काम है, इन सबको सिग्निफाई करता है। तो आप इन बातों को दिमाग में रखें और देखें कि क्या ये इस कुंडली पर अप्लाई होती हैं या नहीं होती हैं। तो यहाँ पर मैंने वो टेबल रखी है। तो अब मुझे क्योंकि इस जातक का प्रोफेशन देखना है, तो प्रोफेशन के लिए सबसे पहले मैं जाऊँगा दसवें भाव पे, क्योंकि दसवां भाव ही सबसे इम्पोर्टेंट, कर्म स्थान तो हमारा दसवां भाव है, तो ऑब्वियस सी बात है सबसे पहले मुझे दसवें भाव को चेक करना पड़ेगा कि दसवां भाव क्या कहता है। ठीक है, तो मैं बात करता हूँ दसवें भाव की। तो अगर आप दसवें भाव को देखें, मैंने येलो कलर से हाईलाइट कर रखा है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कस्पल सब लोड। ठीक है, तो दसवें भाव का जो कस्पल सब लोड है आपको दिखाई दे रहा है, वो है शुक्र, वीनस। अब आप वीनस का ये देखें कि वीनस किस किस को, कौन कौन से भाव को सिग्निफाई करता है। तो साथ वाली जो टेबल है प्लेनेट सिग्निफिकेशन की, इसके अंदर अगर आप देखें तो वीनस सिग्निफाई करता है One three nine ten eleven, one three nine ten eleven. तो यहाँ पर मैंने टेन और इलेवन को ग्रीन कर रखा है क्योंकि ये नौकरी या कारोबार के पॉजिटिव हाउस हैं, क्योंकि कॉम्बिनेशन क्या दो छः दस या ग्यारह या दो सात दस ग्यारह। ठीक है, अब अभी मुझे वीनस को कंप्लीट करना है। वीनस को मैं कैसे कंप्लीट करूंगा? वीनस को कंप्लीट करेंगे इसके स्टार लोड और इसके सब लोड से। तो इसके लिए मैं चलता हूँ अपनी पहली टेबल प्लेनेटरी पोजीशन में। तो यहाँ पर अगर मैं वीनस को देखता हूँ तो वीनस का जो स्टार लोड है वो है शनि और जो इसका सब लोड है वो है राहु। तो अगर आप देखें शनि, तो शनि सिग्निफाई करता है दो नौ दस ग्यारह, तो दस ग्यारह फिर रिपीट हो गया। इसके बाद राहु, राहु सिग्निफाई करता है one three four seven nine ten eleven twelve. तो अगर आप राहु को देखें, क्योंकि सब लोड है, मेन डिसीजन यही लेगा, तो ये सात दस ग्यारह, तो सात दस ग्यारह इसका मतलब है ये कॉम्बिनेशन बिजनेस की ओर इंडिकेट करता है और स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन बन रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोई भी नेगेटिव भाव नहीं दिख रहा है। ठीक है, अब ये बात तो क्लियर हो गई कि दसवां भाव ये इंडिकेट करता है कि जो जातक है, जिसकी कुंडली को हम लोग चेक कर रहे हैं, उसका जो रुझान है वो बिजनेस की तरफ होगा। ठीक, और प्लेनेट भी उसे सपोर्ट करेंगे। ठीक है, अब आगे बढ़कर देखते हैं, क्योंकि हमें सारे भाव को चेक कर लेना चाहिए। तो अब मैं देखता हूँ ग्यारहवें भाव को। तो ग्यारहवें भाव को अगर आप देखते हैं तो ग्यारहवां भाव मतलब इसका जो कस्पल सब लोड है वो है शनि। ठीक, और शनि के भाव हो गए चार नौ दस ग्यारह। ठीक, अब शनि का जो स्टार लोड है वो है चंद्र, और चंद्र के भाव है दो आठ नौ दस ग्यारह बारह। और शनि का जो सब लोड है वो भी है शनि। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा कॉम्बिनेशन बन गया चार नौ दस ग्यारह। तो आप अगर ध्यान से देखते हैं तो दस ग्यारह लगातार रिपीट हो रहा है। दसवें भाव में भी दस ग्यारह लगातार रिपीट हो रहा था और यहाँ पर भी दस ग्यारह लगातार रिपीट हो रहा है। तो इसका मतलब है ग्यारहवां भाव भी इंडिकेट करता है कि जातक का रुझान बिजनेस की ओर होगा, मतलब बिजनेस के लिए ये कुंडली ज़्यादा स्ट्रोंग है। ठीक है, अभी मैं सातवें भाव को भी देखता हूँ, लेकिन पहले मैं बात कर लेता हूँ शनि की। देखो इस कुंडली में अगर हम शनि की बात करें तो दसवें भाव के सिग्निफिकेटर में भी शनि आया था, तब वो आ, आपने देखा होगा नक्षत्र लॉर्ड बनकर आया था। और ग्यारहवें भाव में जो लॉर्ड था वो भी शनि था, मतलब जो कस्पल सब लॉर्ड था, और जो सब लॉर्ड था वो भी शनि था। तो शनि लगातार रिपीट हुआ है दसवें और ग्यारहवें भाव में, पहली बात। दूसरी बात, शनि अगर आप देखें इस कुंडली के अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ कि शनि जो है, देखिए पहली को, को टेबल देखिए प्लेनेटरी पोजीशन की, शनि के सामने लिखा शनि, मतलब जो उसका राशि लॉर्ड है वो शनि है। तो शनि अपनी ही राशि में बैठा है, तो निश्चित रूप से जब कोई ग्रह अपनी राशि में बैठेगा तो वो स्ट्रांग होगा। तो इसका मतलब इस कुंडली में शनि स्ट्रांग है, ठीक है। और वो दसवें और ग्यारहवें भाव दोनों को सिग्निफाई भी कर रहा है, क्योंकि दसवें भाव में भी शनि उपस्थित था आ, नक्षत्र लॉर्ड बनकर, और अगर हम बात करें ग्यारहवें भाव की तो उसका कस्पल सब लॉर्ड बनकर और सब लॉर्ड बनकर भी जो सैटर्न था, शनि था, वो उपस्थित था। इसके अलावा शनि अपनी ही राशि में बैठा है, तो इसका मतलब है शनि यहाँ पर भी स्ट्रोंग है। अब एक बात अगर आप देखें वीडियो को पीछा पीछे करके कि ये जो कुंडली है ये टॉरस मतलब वृषभ लग्न की है, ठीक है। तो जो वृषभ लग्न होता है उसमें जो शनि है वो योग कारक है। योग कारक क्यों है? क्योंकि वो नाइन्थ और टेंथ इन दोनों भावों का स्वामी होता है, ठीक है। तो आपने अगर थोड़ा सा भी वैदिक या पराशरी ज्योतिष पढ़ी है तो आप एकदम समझ जाएंगे कि जो नौ और दस भाव का स्वामी होता है, मतलब एक त्रिकोण और एक केंद्र, केंद्र और त्रिकोण का जो स्वामी होता है वो हमेशा योग कारक होता है। तो वृषभ लग्न की कुंडली में जो शनि है वो योग कारक होता है। तो यहाँ पर हर तरीके से इंडिकेशन जो मिल रहा है वो दो मिल रहे हैं। क्या? पहला इंडिकेशन तो ये मिल रहा है कि ये जातक का जो रुझान है वो बिजनेस की तरफ होगा, क्योंकि मुझे दस और ग्यारह भाव में छठा भाव नहीं दिखा। इसके अलावा शनि बहुत मतलब स्ट्रोंग होकर होकर सामने आ रहा है, ठीक है, क्योंकि वो सिग्निफिकेटर भी बन रहा है दसवें और ग्यारहवें भाव का, वो अपनी राशि में बैठा है और इसके अलावा वो योग कारक भी है। तो इसका मतलब इस जातक का जो रुझान होगा वो बिजनेस की तरफ होगा, और बिजनेस भी कौन सा, जो शनि का होगा, मतलब कोई कारखाना लगाना, कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेटअप करना, खनन का काम करना, लोहे का काम करना, इन सब में उसका ध्यान लगेगा और इन सब से ही वो पैसा कमाएगा, ठीक है।
अब एक चीज़ मुझे और बतानी थी कि अगर मैं बात करता हूँ सातवें भाव की, तो देखिए अगर ध्यान से सातवें भाव, क्योंकि कारोबार का जो भाव होता है वो सातवां भाव होता है, ठीक, और कारोबार का जो कारक होता है वो बुध होता है। तो अगर आप सातवें भाव को ध्यान से देखें तो सातवें भाव का जो कस्पल सबलोड है वो है बुध, ठीक। अब बुध सातवें भाव का कस्पल सबलोड है तो ऑब्वियस सी बात है जातक का जो रुझान है वो कारोबार की तरफ ही होगा। पहली बात, अगर मैं बुध को देखूं, क्योंकि डिसीजन मेन लेता है सब लॉर्ड, अगर मैं बुध को ही देखूं तो बुध का जो नक्षत्र लॉर्ड है, बुध का नक्षत्र लॉर्ड बनता है चंद्र, लेकिन जो उसका सब लॉर्ड है वो फिर बुध है, ठीक। तो इसका मतलब है सातवां भाव भी इंडिकेट कर रहा है कि इस जातक का जो रुझान है वो बिजनेस की तरफ होगा और बिजनेस से इसे फ़ायदा होगा। और कौन सा बिजनेस? जो शनि से से रिलेटेड होगा, क्योंकि दसवें और ग्यारहवें भाव में सबसे ज़्यादा स्ट्रोंग उभर कर जो प्लेनेट आया है वो शनि है। इसके अलावा अगर आप देखें कि वो योग कारक भी है, इस वजह भी वो स्ट्रोंग है, और वो अपनी ही राशि में बैठा है, इस वजह भी वो स्ट्रोंग है, ठीक है। तो इस प्रकार हम लोग अगर हम लोग इस कुंडली का बेसिक आइडिया निकालें तो हम कह सकते हैं कि ये जातक बिजनेस में जाएगा और बिजनेस भी किसी इंडस्ट्री को सेटअप करना, किसी कार कारखाने को सेटअप करना, इस तरीके का बिजनेस करेगा जो लोहे के रिलेटेड होगा, जो खनन से रिलेटेड होगा, इस तरीके के काम वो करेगा, ठीक है। ये कुंडली आपने, एक बिजनेसमैन है इंडिया के गौतम अडानी, ये कुंडली उनकी कुंडली है और आप जानते हैं कि वो क्या काम करते हैं, ठीक है। आप इस कुंडली को और रिसर्च कीजिए, तब तक मैं नया वीडियो तैयार करता हूं। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में।